हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सबका मेरे यूट्यूब Pooja Jadon चैनल पर। आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ चावल के आटे की एकदम न्यू recipe और बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगी मैं आज आपको। और चावल के आटे से बनाना है आपको, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और उम्मीद करती हूँ आपको भी पसंद आएगा वीडियो। तो ये देखिए है चावल के आटे की न्यू recipe और खाने में काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट है। और आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा बना करके। चावल के आटे से बहुत ही इजी तरीके से बन करके तैयार हो जाता है, खाने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। आप इसे कभी भी बना सकते हैं, बहुत इजी तरीके से बन करके रेडी होता है। और जैसे हम होली पर इसे बनाते हैं उसी तरीके से बनता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने चावल का आटा लिया हुआ है। ये देखिए सूखा चावल का आटा बनाया हुआ है मैंने। और यहाँ पे लिया है मैंने एक कटोरी खोआ मावा जो बोलते हैं, और यहाँ पे एक कटोरी में लिया हुआ है मैंने शुगर पाउडर, चीनी पाउडर, उसे हम बूरा बोलते हैं। तो एक कटोरी हमने बूरा लिया हुआ है और एक कटोरी हमने खोआ लिया हुआ है घर का बना हुआ। और यहाँ पे ये है तो बूरे को मैं यहाँ पे इसमें ऐड करूँगी और मिला लूँगी, अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी हाथ की मदद से। ये देखिए, और ये जो खोआ है हमारा ये घर का बना हुआ है, तो मैं एक कटोरी खोआ ऐड करूँगी इसमें और इसे भी हाथ की मदद से अच्छी तरीके से मिला लूँगी। और ये एक घर का बना हुआ खोआ है, उसमें घी ज़्यादा होता है और जो बाहर का बना होता है वो थोड़ा अलग तरीके का लगता है, खाने में स्वादिष्ट नहीं होता खोआ। ये हमारा घर का बना हुआ है तो इसमें चिकनाहट ज़्यादा होती है, तो हमें इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरीके से हम इसे मिसल मिसल के इसे गूंद लेंगे। ये देखिए इसी तरीके से। तो देखिए इस तरीके से गूंद लूँगी मैं इसे। इससे आठ से दस मिनट तक इसे आटे को गूंदें अच्छी तरीके से। और अगर आपको लगता है पानी का ऐड करना चाहिए तो थोड़ा सा एक चम्मच पानी भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। और तो मैंने इसे ढक करके रख दिया है दस से पंद्रह मिनट के लिए, तो अच्छे से सेट हो जाएगा ये आटा। तो इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए ढक दिया था और अब मैं इसे खोल करके चेक करती हूँ। तो देखिए हमारा आटा सेट हो गया है। तो इसे एक बार पाँच से छः मिनट के लिए और अच्छे तरीके से गूंद लूँगी। देखिए मैंने इसे गूंद लिया है, इस तरीके से सेट कर दूँगी इसे।
इस तरीके से मैं लोई बना लूँगी। ये देखिए लड्डू बनाते ना, उसी तरीके से हमें छोटा छोटा लोइयाँ बना लेना है पेड़े की तरह। ये देखिए इस तरीके से इसे इस तरीके से करते हुए हथेलियों से उंगली की मदद से इसे हम इस तरीके से कर देंगे, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना तंदूर की तरह, तो उसी तरीके से हमें बना लेना है। ये देखिए तो इसी तरीके से हमें सब बना लेना है और वो खाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको वीडियो कैसा लगा सो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और पसंद आता है वीडियो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए हम इसी तरीके से सब बना लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमें बना लेना है छोटा छोटा। तो देखिए यहाँ पर मैंने बना करके रेडी कर लिया है सबको। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई को रखूँगी गरम करने के लिए और इसे हमें बहुत ही लो, ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं पकाना है, मीडियम आंच पर पकाना है धीमे धीमे। और ध्यान रखना है कि हमें इसे एक ही तरफ सेकना है, दोनों तरफ नहीं सेकना है। तो देखिए हमारा हमने इसमें घी ऐड कर दिया है और ये गर्म हो गया है तो मैं इसमें तल लेती हूँ। आप इसे इससे भी बोल सकते हो, बट थोड़ा सा अलग तरीके से बनाया हुआ है, लेकिन खाने में भी स्वाद इसका अलग है और बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो एक बार में छः से सात में तल रही हूँ, तो आप अपने हिसाब से तलिएगा। और देखिए धीमी धीमी आंच पर पकाना है और ध्यान रखना है एक ही साइड में पकाना है, दोनों साइड में नहीं पकाना है। और मैंने इसे निकाल लिया है। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से बनके तैयार हो जाएगा। तो देखिए ये बन करके रेडी है। तो आपको हमारे वीडियो कैसा लगा सो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.